आप सब बच्चों को एक सूचना बताया जा रहा है और आज 23 मार्च है ना तो भारत सरकार का तुगलकी फर्मान जारी हुआ है कि आप सब बच्चों का बिद्याले फिर बंद किया जा रहा है क्योंकि करोना बढ़ रहा है सांतर ये कि आपका बिद्याले आज से 31 मार्च तक बिद्याले बंद रहेगा ठीक है और आप सब लोगों को बताना चाहेंगे कि यही काम पिछले साल भी हुआ था कि ये खपते के लिए लागडाउन किया जाएगा जब आपका एनुवल इक्जाम चल रहा था और तब से ले साल जब बिद्याले खुला आपने किताब कापी अपना सारा बेवस्था कर लिया तब हमारे तुगलकी फर्मान जो हमारे सरकार हैं वह आदेश कर दिये कि अब फिर जो है कि ये बिद्याले फिर बंद होगा माननी योगी आदित नात महराज जी मैं आपसे पूछना चाहत खता हूं कि आप बच्चों के भविज्द के साओं चाहँ के साथ और जो प्राइवेट अध्यापक बिद्याले में पढ़ा के अपनी कमा खा रहे हैं थीडेले हैं वह खिलिवार क्यों कर रहा हैं़िंग है अगर करोना फैल रहा है तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि जब गोरकपुर महोस्व आप करा रहे थे तब करोना फैल नहीं रहा था जब आप आके यहां पे इलहाबाद के प्रयाग राज में कुम्ब का मेला लगवा रहे थे तब करोना नहीं फैल रहा था जहां पे करो जिनकी बुनियादी सिख्षा प्रारंबिक सिख्षा आप बिल्कुल बर्बात कर दिये हैं पिछले दो साल से और अब जाके फिर लागडाउन आप लगा रहे हैं तो आप से पूछना चाहेंगे कि बच्चों के भविस के साथ आप मैच क्यों खेल रहे हैं ये जितने भी आप एक अप्रैल बोले हैं एक अप्रैल तक अगर विद्धाला नहीं खुला तो इन सारे बच्चो को ले के मैं रोड़ बैट जाउंगा ये मैं आपको को खूला चैलेंज कर रहा हूं क्योंकि बात शिर्फ मेरे तक का नहीं हैं इन सारे बच्चों का भविस है और इन सारे बच्चों का भविस आप लोग अंधकार में डाल रहे हैं। क्यों? मान्त योगी आदित्नात जी क्योंकि वो लीच पे चलाते थे और उनका भारा हुआ करता था चालिस चालिस हजार पैंतालीस हजार रुप्या मन्थली हुआ करता था। के और इस विद्यालय के संस्था से आप लोग हमारे पेट पे परहार कर रहे हैं हम लोगों के ब्योसाय से परहार कर रहे हैं। ठीक है विद्यालय बंद कर दीजिए तो आप ये भी अपने नियत को साफ करिए कि कुम्ब का जो मेला महा कुम्ब का लगवाने वाले हैं उसको भी कैंसिल कर दीजिए। और जो गोरकपूर महस्ता और गोरकनात का मेला लगवा के आप ड्रामा करवा रहे हैं वो भी बंद करवाईए। यानि आप खुद नियम का पहले फालो करिए हम लोग नियम को फालो करने के लिए तयार हैं। अगर लास्ट में जाते जाते यहीं कहेंगे इन बचों को चेहरों को देखिए। पूरी पढ़ाई बरबाद हो गई अब यानि आपने एक हपते का लगाया है आपकी नियत पर तो मुझे 100% बिश्वास है नहीं है कि आप करोगे क्या आप पूरे साल पढ़ाई बरबाद करोगे हाद नीचे करिए अब ये बच्चे करेंगे क्या किताब लेकिन के गारजियन करेंगे क्या हम लोगों ने पूरा कॉपरेट किया सरकार को जितना दिन लागडाउन लगा था उतना दि बिद्याले खुलने के बाद आप लोग बिद्याले बंद कर रहा है ये बहुत ही गलत कर रहा है और आपका पूलोटिकल जो फंडामेंटल जिस पर आप चल रहा है कि जिन नियतों पे आपका बरबाद होने वाला है मैं लिख के आपको दे दूँगा कि अगर फिर से एक अ तो निश्चित तोर पर याद रखिएगा कि ताना साही उतना ही अच्छा लगता है जितना ताना साह के अंत होने का समय ज्यादा दूर हो और आपका समय बिल्कुल नजदीक आगया है तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप ये काम बिल्कुल मत करिएगा एक अपरेल के बाद इस बात को याद रखिएगा क्योंकि सवाल यहां सिर्फ मेरे रोजगार का नहीं यहां मेरे जितने सा पार्थी और जितने मेरे करमचारी लोग है और इन बच्चों के पढ़ाई का भविष का सवाल है तो मैं इन बच्चों को लेके धरने पर बढ़ जाऊंगा जरूरत पढ आपको इतना चिंटा करने जरूरत नहीं है क्योंकि करोना मलागडाउन लगाने के बाद खाना हमी लोग करेंगे उनके दवादारू की व्यवस्ता हमीं लोग करेंगे आप सिर्फ ड्रामा करेंगे और मुंबत्ती जलवाएंगे इससे ज्यादा तो आपकी कुछ उकात ही तो मैं उम्मीद करता हूं कि एक अपरेल के बाद आप विद्याले खोल दीजिएगा इन बच्चों के भविश के साथ आप लोग खिलवार मत करिएगा